Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. Aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम ग्लोबल न्यूज़ के बारे में ही बात करेंगे और फिर कुछ इंडिया स्पेसिफिक काफ़ी सारे आज स्टैट्स आए हैं, कुछ इन्फ्लेशन रिलेटेड इंडिया के भी यूएस के भी, तो वो बात फोकस उसी पे ज़्यादा रहेगा। और कुछ फिर स्टॉक स्पेसिफिक जो न्यूज़ हैं वो बात करेंगे लास्ट तक। एक छोटा सा Knowledge Section भी है, तो वो भी अगर आपके पास समय हो तो वो ज़रूर आप देखना, ठीक है। स्टार्ट सबसे पहले करते हैं ग्लोबली, मतलब अगर हम देखें European markets were also closed जो है वो पॉजिटिव रही, यूएस मार्केट्स भी पॉजिटिव रही, ठीक है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो ये रही कि यूएस का इन्फ्लेशन नंबर आया, CPI inflation, consumer price inflation number आया, और वो आया 3.2% ग्रोथ इन फरवरी। 3.2% से उनका इन्फ्लेशन ईयर ऑन ईयर बढ़ा। एक्सपेक्टेशन जो मार्केट का था, जो मतलब अब अलग-अलग जो एस्टिमेट्स थे वो 3.1% के थे, तो 3.2 आया, मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा अलग नहीं आया। तो मार्केट को लगा कि भाई ठीक है, इतना ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, मतलब 3.1 3.2 में। और जो उनकी जो थॉट प्रोसेस है कि भाई 2 से 4 के बीच में रेट कट्स होने चाहिए इस साल, तो they, they think that with this number mostly मतलब दे आर मोर क्लोजर की रेट कट्स के, मतलब ये नंबर जो 3.2 है या 3.1 भी होता, मतलब according to them it is not that much of a problem, तो इससे बहुत ज़्यादा जो है वो फ़र्क नहीं पड़ेगा। एंड दैट्स वाई मार्केट जो है ओवरऑल पॉजिटिव रही, राइट। मतलब अगर हम एस एन पी 500 देखें, डाउ जोन्स देखें, नैस्डैक देखें, तो तीनों जो मेन इंडेक्सेस हैं वो तीनों जो है वो पॉजिटिव रेंज में रहे। Even the G sec, 10 year G sec जो है उसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं दिखा, वो 4.1, 4.16, 1.4.15 के आसपास ही, मतलब 4.1 के आसपास ही रेंज बाउंड रहा। तो ऐसा नहीं है कि उसमें भी मेजर उछाल आया। तो मतलब from bond market and stock market both guys they were quite okay, मतलब दे वर क्वाइट हैप्पी एक तरह से विद द, मतलब it was at, at per the expectation only, right. तो 3.2% उनका ओवरऑल इन्फ्लेशन, अ, बढ़ा इन द फेब्रुअरी। जैन में ये 3.1 था, उससे पहले 3.3 था, राइट। तो मतलब लास्ट अगर हम, अम, सिंस आई थिंक जून से देखें और अभी तक, तो वो एक उसी रेंज में, राइट, 3 टू 4% आए, 3 टू 3.5 या 3 टू 4% की रेंज में कंसिस्टेंटली चल रहा है। ओनली थिंग विच थोड़ा सा वरीसम फॉर देम रहा was from the core, uh, CPI. जो कोर सीपीआई होता है, मतलब बेसिकली जिसमें से फूड इन्फ्लेशन हट जाता है और एनर्जी इन्फ्लेशन हट जाता है, तो ये दो हटा के और एक कोर सीपीआई का नंबर अलग से प्रेजेंट होता है और इंडिया में भी होता है, उसकी बात में भी करेंगे।
तो वो जो है वो नंबर जो है वो 3.8% आया, जबकि वो कम हुआ है, 3.9% था इन जैन, तो अब वो 3.8% आया, बट उसका प्रोजेक्शन 3.7 था। Again very close to the projection, nothing as such to worry about. मतलब उनका यही थॉट प्रोसेस था कि कुछ मेजर उनको कुछ वरी साइन नहीं दिखे मार्केट्स को, and that's why market majorly were positive with that number and they were quite expecting कि भाई इंटरेस्ट रेट्स का जो थॉट प्रोसेस है, जो एक्सपेक्टेशन है कि भाई जून जुलाई से स्टार्ट हो जाएँगे गिरना, तो उनका वो इंटैक्ट ही मोर और लेस रहा विद दिस नंबर। इसी तरह से इंडिया की अगर हम जब बात करते हैं तो इंडिया में भी सीपीआई नंबर आया कल, ठीक है, और वो कितना आया, वो आया 5.09%, जो यूएस का कितना आया था, ठीक है ना, तो वही मतलब वही सेम ही नंबर है, यूएस का आया 3.2, हमारा आया 5.09%। हमारा लास्ट मंथ जनवरी, और this is year on year growth, तो ईयर ऑन ईयर प्राइसेस 5.09% बढ़े consumer prices, and that's what it represents, ठीक है। और तो जनवरी में यही नंबर 5.1 था, तो मतलब सिमिलर नंबर, और दिसंबर में 5.69% था, तो वहाँ ज़्यादा था, तो उससे कम हुआ है जनवरी और फरवरी में। तो इन्फ्लेशन बेसिकली अगर हम दिसंबर के मुकाबले देखें तो year on year growth perspective से इन्फ्लेशन कम हुई है, ठीक है। तो परसेंटेज ग्रोथ पर्सपेक्टिव से इन्फ्लेशन ओवरऑल कम नहीं हुई है, परसेंटेज ग्रोथ जो है वो 5.09% का इसमें रहा। अभी भी फूड इन्फ्लेशन जो है काफ़ी बड़ा फैक्टर भी होता है इसमें कैलकुलेशंस में, और वो अभी भी काफ़ी हाई है, वो अभी भी 8.66% है। तो हमारा जो फूड का जो प्राइसेस है वो अभी भी बहुत फास्ट ग्रो हो रहे हैं, एंड I am sure आप सबको ये फील हो रहा होगा, मतलब हम जब नॉर्मल सब्जी दाल राइट ये सारी चीज़ें लेते हैं तो आई एम श्योर, मतलब मैं भी थोड़ा बहुत सामान कभी कभी ऑर्डर करता हूँ या लेके आता हूँ, तो आई कैन सी दैट कि द प्राइजेस जो हैं वो काफ़ी इंक्रीज हुए हैं इन लास्ट फ्यू मंथ्स। तो वो चीज़ यहाँ पर अभी भी है कि वो काफ़ी हाई है 8.66%। और यही बार बार जब आरबीआई की बाई मंथली मीटिंग्स होती है, एमपीसी मीटिंग्स होती हैं, तो इसके ऊपर बार बार डिस्कशन होता है कि फूड इन्फ्लेशन, और यही चीज़ बहुत मतलब बार बार उन्होंने बोली थी, large and repetitive food price shocks are the biggest risk, right. तो उन्होंने कहा कि ये हमारा सबसे बड़ा रिस्क है करंटली ओवरऑल। बाकी हमारा उनका जो आरबीआई का जो रेंज है वो टू टू सिक्स परसेंट है सीपीआई इन्फ्लेशन का, तो उस रेंज में इंडिया का इन्फ्लेशन चल रहा है, राइट। और मतलब काफ़ी टाइम से चल रहा है, मतलब सिंस सितंबर से उस रेंज में four to six, two to six percent की रेंज में ही इंडिया का इन्फ्लेशन चल रहा है। लेकिन फिर भी आरबीआई इंटरेस्ट रेट्स कम नहीं कर रही, क्योंकि आरबीआई सेइंग कि भाई फूड इन्फ्लेशन जो है अभी भी मेरा वरी है। और कोर इन्फ्लेशन इंडिया में जो है ना वो बहुत इंटरेस्टिंग है कि वो सिर्फ 3.3% आया। तो आप ये देखो कि इंडिया का जो कोर इन्फ्लेशन है और यूएस का कोर इन्फ्लेशन है, तो इंडिया का जो कोर इन्फ्लेशन है वो यूएस से कम है, ठीक है, तो मतलब अगर हम एनर्जी प्राइस और फूड प्राइस को हटा दें और बाकी सारी चीज़ें देखें, राइट, रियल एस्टेट हो गया, सारी चीज़ें देखें, तो हमारा जो कोर इन्फ्लेशन है वो सिर्फ 3.3% है और जबकि यूएस का 3.8% है, ठीक है, और जनवरी में ये 3.6 था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें समझनी है कि ये मतलब किस तरह के इन्फ्लेशन नंबर है, उसको कैसे इंटरप्रेट करना है, ठीक है। तो ये मार्केट्स को ओवरऑल, मतलब मुझे ये भी लगता है कि ओवरऑल एक within the range of expectation के हिसाब से ही मार्केट में ये रहा, बट फूड इन्फ्लेशन डेफिनेटली एक वरी साइन अभी भी बचा है और उसका इम्पैक्ट वो काफ़ी सारे डिपेंडेंट है, राइट। तो उसमें बिकॉज ऑफ मानसून इतना अच्छा नहीं रहा तो इसका भी इम्पैक्ट है, राइट। ग्लोबल क्राइसिस थोड़ा सा वॉर वगैरह की वजह से एनर्जी प्राइसेस फिर से थोड़े से बढ़े, मतलब 80 प्लस, अ, क्रूड ऑयल है, उसका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट है। अ, क्या कहते हैं, गवर्नमेंट ने अभी तक फ्यूल प्राइसेस कम नहीं किए, राइट, जैसे ग्लोबल फूड प्राइसेस कम हुए तो उसका भी इम्पैक्ट है, राइट। तो देयर आर मल्टीपल इम्पैक्ट्स अगर हम एसोसिएटेड विद दिस ओवरऑल अगर हम फूड, अ, इन्फ्लेशन देखें तो फूड इन्फ्लेशन एक वरी है अभी भी, राइट। और काफ़ी ज़्यादा मतलब रिस्ट्रिक्शन है ना, मतलब रशिया और यूक्रेन से काफ़ी सारे सामान आता था, अगर हम कमोडिटी वाइज पर्सपेक्टिव से देखें तो वो सारी चीज़ों पे भी इम्पैक्ट है। और फिर ये थोड़ा बहुत जो इम्पैक्ट अभी रेड सी का जो रहा, राइट, हाउथीज का अटैक वगैरह के चक्कर में, तो उसका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट, तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं, राइट। तो वो रीजंस हैं उसके, right. And definitely monsoon, not so good monsoon in 2023 was is definitely one of a big reasons कि फूड इन्फ्लेशन जो है अभी भी एक हाई लेवल पे है, ठीक है। तो ये चीज़ हमारी ओवरऑल हमारे, अ, इन्फ्लेशन के हिसाब से नंबर आए। हमारा IIP नंबर भी आया, which is industrial production number, ठीक है, जिसमें से मेजरली अगर हम देखें मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग और इलेक्ट्रिसिटी का नंबर आता है तो वो 3.8% से जनवरी में बढ़ा, तो वो थोड़ा लैग में आता है, एक महीना लैग में आता है। तो जैसे जो हमने सीपीआई की बात करी वो दिस फरवरी का डेटा है, बट IIP का डेटा जो है वो जनवरी का है, तो अब आया है वो, ठीक है। तो वो 3.8% से ग्रो हुआ है। मेजरली मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट जो है वो इतना फास्ट नहीं बढ़ा, अ, जबकि, अ, माइनिंग और, अ, इलेक्ट्रिसिटी जो है वो फिर भी अच्छे से बढ़े थे। माइनिंग 5.9% से बढ़ा, इलेक्ट्रिसिटी 5.6% से बढ़ा, बढ़ा, लेकिन इल-, अ, मैन्युफैक्चरिंग जो है वो 3.2% से ही बढ़ा जनवरी में, अ, प्रोडक्शन बेसिकली। उसमें से जो मेजरली जो प्रॉब्लम रहा वो कंज्यूमर, कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल, मतलब कंजम्पशन अभी भी बहुत अच्छे से नहीं बढ़ रहा है, and that was the major thing जो उसमें से ओवरऑल सबसे ख़राब जो ग्रोथ रही ओवरऑल अगर हम, अ, IIP पर्सपेक्टिव से देखें। बट IIP बहुत ज़्यादा फॉलो नहीं होता है, मतलब एक बहुत बड़ा इंडिकेटर नहीं माना जाता है, because there are lot of challenges and lot of question marks on the overall thought process कि किस तरह से डिराइव होता है और उसमें क्या क्या चीज़ इंक्लूडेड है क्या नहीं है। बट स्टिल जो है वो डिस्कशन उसके ऊपर होता है और वो एक इंडिकेटर माना जाता है from at least manufacturing and infra perspective के सेक्टर के हिसाब से।
ठीक है, अम, एक इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई थी ऑन बिजनेस स्टैंडर्ड कि इंडिया ने 11.6% ही ethanol ब्लेंडिंग की, right, first 4 months of 2023-24, सिर्फ 11.6% ही हुई, जबकि 2025 का जो टारगेट है वो 20% का है और 15% ऐसा बोला जा रहा था कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में हो गई थी, तो ये कम हुई इस बार। तो उसमें भी रीजंस बताए गए हैं कि because of the restrictions and not so good monsoon, तो मतलब शुगर केन वगैरह का काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शन भी लगाए थे कि आप इससे बीच में काफ़ी सारा आपने न्यूज़ में सुना होगा कि इससे आप ethanol नहीं बना सकते, गवर्नमेंट ने कहा ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते, तो उसके चक्कर में मतलब जितना मांगा था जो ये ओ एम सीज हैं, जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं जो बेसिकली ब्लेंड करती हैं, उन्होंने जितना ethanol मांगा उतना मिला ही नहीं उनको, राइट। तो ग्रेन कंपनीज देती हैं और शुगर कंपनीज देती हैं, जो सड़ा हुआ ग्रेन होता है उससे मिलता है और जो शुगर कंपनीज के मोलासेस वगैरह से मिलता है, बनता है ये, ठीक है। तो दोनों से उनको उतना मिला ही नहीं जितना, मतलब तो demand was more but the supply was not, the supply constraint because of the price का जो चक्कर था कि भाई शुगर के प्राइसेस बहुत ज़्यादा ना हाई हो जाएं, तो वो सारे कंसर्न्स की वजह से I think government जो है they are okay कि इसको थोड़ा कम किया है, but food price, food inflation को थोड़ा कंट्रोल में रखो। I think उनका थोड़ा स्पेशली इलेक्शन ईयर है तो I am sure वो थोड़ा ज़्यादा फोकस उनका उस चक्कर में ये हुआ है, ठीक है। ICICI Prudential halts fresh subscription, right. अब मतलब आपने कल क्या हुआ है, कल आपने मार्केट देखा ही होगा कि, आम, मतलब ओवरऑल सेंसेक्स तो काफ़ी फ्लैट था, राइट, तो there was no change, Nifty and Sensex में कोई खास चेंज नहीं था। लेकिन अगर जब हम मिड कैप को देखते हैं तो 1.3% डाउन था, स्मॉल कैप 2% से ज़्यादा डाउन था। फेब्रुअरी मतलब लास्ट 1 मंथ में small cap index almost 10% down हो गया, तो मतलब एक करेक्शन मोड में आ गया, 10% के नीचे करेक्शन बोला जाता है, ठीक है। तो 10% ऑलमोस्ट डाउन हो चुका है स्मॉल कैप इंडेक्स। तो ऑफकोर्स उसके रीजंस ऑफ वैल्यूएशन के कंसर्न्स तो काफ़ी सारा डिस्कशन हो ही रहा था, बट स्पेशली जब सेबी ने काफ़ी सारे रिएक्शंस लेने शुरू किए हैं या बोलना शुरू किया है एटलीस्ट, और कुछ नोटिफिकेशन और कुछ सर्कुलर्स निकालने शुरू किए हैं, और Mutual funds पे भी अभी एक सर्कुलर निकाला था, राइट, उनको बोला था कि भाई स्मॉल एंड मिड कैप में एक स्ट्रेस टेस्टिंग करो कि अगर बहुत गिरेगा तो लिक्विडिटी कैसे मैनेज करोगे और ये सारी चीज़ें कैसे मैनेज करोगे। तो ये सारी चीज़ें मतलब उनको Mutual funds काफ़ी स्ट्रांगली वो रेगुलेट करते हैं, तो I am sure उसके ऊपर उसकी वजह से भी एक रीज़न I am sure रहा कि इस लगातार स्मॉल एंड मिड कैप एक थोड़ा सा नेगेटिव, अ, रैली में है, राइट, फ्रॉम इंडिया पर, मतलब इंडिया में ये, और जबकि निफ्टी 50 को एज सच कुछ ज़्यादा, अ, मतलब वहाँ से पता नहीं चल रहा। अगर निफ्टी 50 सेंसेक्स की बात करेंगे तो बहुत सारे लोग हमें ये बोल रहे हैं कि यार निफ्टी 50 तो कोई फ्लैट है या मतलब पॉजिटिव में है और मेरा का-, मेरा पोर्टफोलियो तो दो-दो परसेंट गिरा हुआ है, तो वो because small and mid cap oriented portfolio होगा तो वो इसलिए ज़्यादा गिरा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और इसमें एक और इंटरेस्टिंग न्यूज़ आई कि ICICI जो मतलब I think second biggest fund house है, तो उन्होंने अपने स्मॉल एंड मिड कैप दोनों फंड्स में, स्मॉल कैप में और मिड कैप फंड में, दोनों में लमसम बंद कर दिया लेना, ठीक है। और मतलब सिर्फ एस आई पी और एस टी पी और that to two lakh rupees per month maximum limit he allowed है। तो बेसिकली एक सेबी का जो नोटिफिकेशन आया उसका रिएक्शंस मेरे को दिख रहा है कि भाई mutual funds folks are taking little seriously कि भाई हम ज़्यादा और पैसा नहीं उठाते, लिक्विडिटी मेंटेन करते हैं, राइट। 65% ही स्मॉल मिड कैप फंड्स में, स्मॉल मिड कैप में डालना पड़ता है। तो I am sure थोड़ा बहुत शायद वो लार्ज कैप एलोकेशंस या एक ऐसे small and mid cap stocks funds ले रहे हैं जो मोर लिक्विड हैं, राइट, जिसमें मोर वॉल्यूम अच्छा है या बड़े हैं थोड़े से, राइट। तो वो सारी चीज़ें I am sure थोड़ा बहुत उसका भी इम्पैक्ट है। ऑफकोर्स वैल्यूएशन के कंसर्न्स तो हैं ही, राइट, तो वो सारी चीज़ें भी ओवरऑल इम्पैक्ट है, राइट। तो इसकी वजह से लगातार ये कुछ few days, months, I would say month या एक कुछ वीक्स से रादर ये स्मॉल एंड मिड कैप में एक लगातार गिरावट आ रही है, ठीक है। और वो मतलब थोड़ी एक्सपेक्टेड भी थी, एज I said कि हमारा काफ़ी डिस्कशन, हमारा भी Knowledge Section वगैरह में भी डिस्कशन हुआ है इस बारे में कि भाई कैसे उसमें फ्रॉथ, लाइक उसने <laughs> उन्होंने सेबी चेयरमैन जो माधवी जी हैं उन्होंने यूज़ किया था, right, there is a froth in it, some people may call it bubble, <laughs> ठीक है, but that's what, that's the statement she said कि वहाँ पर है and we want to protect the retail investors and that's why they are taking some steps regarding this, right. तो ये सारी चीज़ें की वजह से ही मतलब प्राइमरीली लगता है कि स्मॉल एंड मिड कैप में वो चीज़ें हो रही हैं थोड़ा बहुत। एंड डेफिनेटली डी आई आईज काफ़ी बड़े एक रीजंस हैं और बहुत इन्फ्लोज भी आए हैं स्मॉल एंड मिड कैप में लास्ट वन और टू ईयर्स में, और उसकी वजह से भी वहाँ पे एक लगातार इन्फ्लो आ रहा है, बढ़ रहा है, और इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज है नहीं, छोटी कंपनीज होती हैं तो वो बढ़ रही हैं, ठीक है। और कोई नेगेटिव न्यूज़ है नहीं, पॉजिटिव ही पॉजिटिव सुन रहे हैं इकोनॉमी की वजह से, राइट, और मैन्युफैक्चरिंग, तो वो उसका भी इम्पैक्ट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली इंडिया स्पेसिफिक थी। अब कुछ कुछ स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। तो स्टॉक स्पेसिफिक में मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, और Tata Power का जो एक commission 100 megawatt solar plant और 120 मेगावाट बैटरी स्टोरेज प्लांट, राइट, छत्तीसगढ़ में उन्होंने जो है कमीशन किया। उनको 2021 में ये solar energy corporation of India से उनको ये बेसिकली प्रोजेक्ट मिला था, 945 करोड़ का था, right, and they are basically, they have now commission that project, ठीक है। तो इसमें काफ़ी सारा एक्सपेक्टेड है कि भाई इसमें एक कंप्लीट जो मतलब एनर्जी स्टोरेज सिस्टम भी बनाया है उन्होंने कि भाई सोलर से हम बनाएंगे और उसमें एनर्जी स्टोरेज भी करेंगे ताकि वो twenty four by seven renewable power मिल पाए। काफ़ी बड़ी न्यूज़ सैलरी ITC में, खैर मेरे ख्याल से ऑलरेडी डिस्कस भी हो गया है कि 3.5% stake BAT, British American Tobacco Company, they are planning to sell, ठीक है। तो उनका ऑलरेडी आई थिंक ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन परसेंट का स्टेक है शायद, जहाँ तक मुझे याद है, तो twenty five, five point five percent हो जाएगा, three point five percent stake they are planning to, और वो शायद आज एक्सपेक्टेड है वो ब्लॉक डील होगी। तो उसकी वजह से ऑफकोर्स थोड़ा स्ट्रेस में है ITC because of this deal, right. तो वो अब देखते हैं वो होगी तो किस तरह से होगी और कौन-कौन बायर्स हैं, तो maybe we will get to know about this things. आ, कुछ कुछ एम्फी के डेटा आते हैं, जैसे बिफोर अब फरवरी हो गया है, अब आज क्या तेरह मार्च है, तो सॉरी चौदह मार्च है या तेरह मार्च है, सॉरी <laughs> तेरह मार्च है, राइट। तो तेरह मार्च में आ, तक डेटा आ जाता है मोस्टली। तो इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग डेटा आया है कि म्यूचुअल फंड्स ने आठ हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का HDFC Bank का शेयर खरीदा इन फरवरी, और ये तेरह हज़ार चार सौ करोड़ का खरीदा था जनवरी में। तो म्यूचुअल फंड्स तो भर भर के HDFC Bank खरीद रहे हैं, लेकिन फिर भी HDFC Bank नहीं भाग रहा है। तो कौन बेच रहा है? ऑफकोर्स फॉरेन इन्वेस्टर्स बेच रहे हैं या रिटेल इन्वेस्टर्स बेच रहे हैं, राइट। म्यूचुअल फंड्स रिलायंस भी खरीदा उन्होंने, वर्लपूल भी खरीदा, वर्लपूल भी खरीदा, interesting, right. Larsen and Toubro खरीदा इन फेब्रुअरी, और मेजर जो सेलिंग हुई है मतलब अमाउंट वाइज सन फार्मा में, एनटीपीसी में, महिंद्रा एंड महिंद्रा में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, इंटरग्लोब। हमारी भी MF report I am sure एक दो दिन में आ जाएगी, तो you will get to know more about, uh, this thing as well. बाकी इंटरेस्ट एक और इंटरेस्टिंग है Glen pharma, Glenmark pharma life sciences, right, जो कि ग्लेनमार्क फार्मा की कंपनी थी और एक बेसिकली एपीआई, um, uh, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी मोर और लेस, राइट। और, uh, तो उनका जो है कम-, Nirma को उन्होंने अपना पूरा स्टेक भेज दिया, seventy five percent now Nirma, right, काफ़ी नाम सुना होगा आपने, पाउडर बनाती है। तो now they are entering into pharma space, into API space, and they, they do some work in pharmaceutical as well. तो now big time they are entering, तो Glenmark pharma has completely exited, तो वो चीज़ है कंप्लीट हो गया है वो एक्विजिशन, ठीक है। अब जो है हम बात करते हैं आज के Knowledge Section की। तो एक इमेज आई विल शेयर, अगर आपको जल्दी है तो you can leave now because news हो गया है <laughs> बेसिकली, ठीक है। तो आपको कुछ इंटरेस्टिंग सुनना है आज, तो वो आई एम टेलिंग यू। आ, तो ये इमेज है, तो बेसिकली ये ट्विटर पे इमेज है। Again don't go by the numbers and everything, थोड़े पुराने नंबर्स हैं, कुछ मेरा थॉट प्रोसेस नंबर्स दिखाना नहीं था इसमें, कॉन्सेप्ट समझाने का था कि इसमें मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि ये बहुत एक वर्ड्स जो होते हैं ना, एक कॉमनली यूज होते हैं इन टेक वर्ल्ड इन स्पेशली, जैसे हम न्यू एज टेक्नोलॉजी कंपनीज की जब बात करते हैं तो ये मार्केट प्लेस है, ये एक प्लेटफॉर्म है या ये एग्रीगेटर है, राइट। तो ये वर्ड बहुत कॉमनली यूज होते हैं कि मार्केट प्लेस क्या होता है, प्लेटफॉर्म क्या होता है और एग्रीगेटर क्या होता है, फर्क क्या होता है इन तीनों में, ठीक है। तो ये बेसिकली इमेज देखिए, as I said it is just reference image, इसमें डेटा वगैरह को छोड़ दो, ठीक है, डोंट वर्क, ये वैसे भी यूएस स्पेसिफिक है तो हम इसका इंडिया स्पेसिफिक यूज करेंगे। तो बेसिकली मार्केट प्लेस क्या होता है कि भाई बायर्स हैं वहां पर, सेलर्स हैं, राइट। मार्केट प्लेस एक तरह का एक प्लेटफॉर्म है I would say, ठीक है, एक ऐसा टेक टूल है जिसमें बायर्स भी हैं, सेलर्स भी हैं और वो आपस में बाइंग सेलिंग कर रहे हैं, वो एनेबलर है टूल, ठीक है, बाइंग सेलिंग आपस में। जैसे Amazon एक बहुत बड़ा एग्जांपल है, Amazon डॉट कॉम या डॉट इन, राइट। तो बेसिकली वो एक बहुत बड़ा एग्जांपल है इस चीज़ का कि भाई मैं सामान खरीदता हूँ तो किसी और सेलर से खरीदता हूँ, मैं Amazon से सामान नहीं खरीद रहा हूँ, ठीक है, सपोज मेरे को आ, क्या कहते हैं, कोई भी एक फ़ोन खरीदना है, तो मैं वहाँ पर डायरेक्टली गूगल से या एप्पल से या फिर सैमसंग से directly I can buy from Amazon, right. तो वहाँ पर सैमसंग ने लिस्ट किया हुआ है अपना सामान, मैं गया, मैंने सामान खरीद लिया, मैंने सैमसंग को Amazon के थ्रू पैसे दे दिए, राइट। तो डायरेक्टली वो उनको पैसे भी मिल गए, तो और उसमें से जो भी कट Amazon को लेना है वो ले लेगा, वो परसेंटेज जो भी लेगा लेगा, और ये उन्होंने एनेबल किया। तो ये एक मार्केट प्लेस है जिसमें पेमेंट भी हो रही है, ठीक है। तो पेमेंट भी होती है उसमें, बाइंग सेलिंग होती है एक्चुअल में। तो ये सारी चीज़ें, this is all, this is तो ऊबर, जैसे इन्होंने क्या एयरबीएनबी, दूरदर्श, राइट, एटसी करके मतलब कंपनी है, जैसे ई कॉमर्स कंपनी है। आ, तो इंडिया में लिस्टेड मार्केट प्लेस कौन कौन से, तो मैं ये सोच रहा था, मैं ये समझ रहा था, मैं कहा इंडिया में कौन कौन से ऐसे मार्केट प्लेस, तो उसको बाद में डिस्कस करते हैं। पहले ही देखते हैं कि प्लेटफॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो platforms basically are the, it's not a market, मतलब वहां पर जरूरी नहीं है कोई सेलर हो, राइट, सिर्फ बायर्स हैं और we are buying a platform के सर्विसेज, राइट। जैसे यहाँ पर है शॉपिफाई एग्जांपल है, वीज़ा है, राइट। तो वीज़ा में कोई सेल कुछ नहीं कर रहा है, हमें एक प्लेटफॉर्म दिया हुआ है कि भाई उसने कार्ड का एक सिस्टम बनाया हुआ है, एक टेक प्लेटफॉर्म इतना ज़बरदस्त बनाया हुआ है कि वहाँ पर सब लोग जाते हैं और उनका कार्ड के थ्रू वो यूज़ करते हैं, राइट। तो वो प्लेटफॉर्म उन्होंने बहुत सारे लोगों को दिया हुआ है, ठीक है। तो जो मतलब वीज़ा की मशीन्स दी हुई हैं, जो भी है, मतलब उसकी तरह से वो यूज़ किया हुआ है। ऐसे स्ट्राइप करके है, which is something like Paytm, Shopify जो है ई कॉमर्स, आप अपनी ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना चाहते हो तो शॉपिफाई पे जाओ और वो आपको पूरा हेल्प कर देते हैं, पूरा एक प्लेटफॉर्म दे देते हैं, तो आप जाके अपनी वेबसाइट बना लो, ठीक है। तो वो कुछ ऐसा बायर और सेलर, सेलर नहीं दे रहे आपको या बायर्स नहीं दे रहे आपको, आप सेलर हो तो बायर आपको अपने ढूंढने हैं, वो तो प्लेटफॉर्म दे रहे हैं। तो विक्स डॉट कॉम पे आप अपनी वेबसाइट बना सकते हो। तो इस तरह के प्लेटफॉर्म्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें basically as such networking mode नहीं होता मोस्टली, मतलब इसमें कुछ ऐसा, ये तो अपना प्लेटफॉर्म है, मेरा प्लेटफॉर्म, जैसे Yadnya is also platform frankly, right, कि आप जा रहे हो हमारे सब्सक्रिप्शन खरीद रहे हो, आपको लग रहा है इनके मॉडल Portfolios अच्छे हैं, इनके Stock-o-meter बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, इनका फंडोमीटर अच्छा प्रोडक्ट है, तो मैं ले रहा हूँ, तो ये मैं ही दे रहा हूँ और कोई नहीं दे रहा, समथिंग लाइक that, right. तो वो एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो वहाँ पर आप एक प्लेटफॉर्म की तरह सोचो इसको, ठीक है। तो ये प्लेटफॉर्म है, तो इसमें नेटवर्किंग मोड होता है ना, नेटवर्किंग मोड मतलब ये नेटवर्क, ये नेटवर्क बन रहा है और नेटवर्क बन रहा है, राइट। बहुत सारे लोग दोनों तरफ के आ रहे हैं, एक बायर आ रहा है, एक सेलर आ रहा है, और फिर वो जो है आपस में कुछ तो ट्रांजैक्ट कर रहे हैं, कभी सामान खरीद रहे हैं एक दूसरे से, या मनी का ट्रांजैक्शन हो रहा है, या सिर्फ एक दूसरे से बात कर रहे हैं, जो भी है, मतलब तो वो नेटवर्किंग मोड है। जैसे Facebook also has a networking mode, social media has a networking mode, Twitter has a networking mode, right. तो these guys also have a networking mode, मतलब बहुत सारे लोग आ रहे हैं आपस में, but they are not market place. Twitter is not a market place, Facebook बनने की कोशिश कर रहे हैं बट उनका मार्केट प्लेस बनाना बनाया ना उन्होंने, बट अगर एक नो Social Media की तरफ देखें, इंस्टाग्राम की तरफ देखें, तो वो मार्केट प्लेस बनने की कोशिश कर रहे हैं, but currently they are not market place as such, right. तो वो एक नेटवर्किंग तो मोड है, नेटवर्क हो रहा है वहां पे, राइट। बहुत सारे बहुत सारे लोग हैं जो दोनों अलग अलग तरह से हैं और एक आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं वो, लेकिन it is not a market place, ठीक है। तो Instagram is not a market place, Facebook they are trying to become, right, but they are not as such, मतलब उसको माना नहीं जाएगा वो।
Amazon is a classic मतलब strongest I think player in Amazon तो ऊबर जैसे इन्होंने बताया एयरबीएनबी ठीक है, अब क्या होता है एग्रीगेटर्स क्या होता है? अब एग्रीगेटर्स बेसिकली होता है कि वो भी एक तरह से मार्केट प्लेस टाइप में है कि आप आ रहे हो, जा रहे हो बट आपस में ट्रांजैक्शन एक दूसरे के साथ कुछ एज सच ट्रांजैक्शन नहीं मतलब मनी पेमेंट ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा है। ठीक है, मेरे को आपका कुछ सामान अच्छा आप वहाँ पर लिस्टेड हो, मैं भी, मेरे को चाहिए आपका सामान तो मैं डायरेक्टली आपसे बात कर रहा हूँ डायरेक्ट से देख रहा हूँ डिस्कशन कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, फिर मेरे को लेना है, लेना नहीं है, तो मतलब वहाँ पर एज सच क्लिक करके ट्रांजैक्ट नहीं कर रहा हूँ उसके थ्रू राइट तो वो चीज़ है कि मुझे मतलब अब मैं एग्जांपल समझाऊँगा, जैसे यहाँ ट्रिप एडवाइजर बहुत अच्छा एग्जांपल है कि ट्रिप एडवाइजर बेसिकली वहाँ पर जाते हो आप और अपना ट्रिप का एडवाइस लेते हो कि होटल्स कौन से अच्छे हैं वो बताता है, तो वो अलग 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 मतलब उन्होंने सारे वहाँ पर एग्रीगेट किए हुए हैं सारे होटल के नाम। तो सपोज गोवा जाना है मुझे तो गोवा के सारे होटल्स के नाम वहाँ एग्रीगेट किए हुए हैं, उसका प्राइस भी बताया हुआ है, लेकिन मैं उनसे बाय नहीं कर सकता। बाय मुझे may be make my trip से या ईज माई ट्रिप से इस तरह की वेबसाइट से करना है, या उनकी होटल की डायरेक्टली वेबसाइट से करना है। मैं ट्रिप एडवाइजर से बाय नहीं कर सकता हूँ, मतलब मोर और लेस वो they are trying to become that as well, but currently नहीं होता। ठीक है, तो इस तरह से है। तो अब अलग अलग एग्जाम्पल इंडिया के हिसाब से सोचते हैं। तो बेसिकली मार्केट प्लेस इंडिया में कौन कौन से लिस्टेड कंपनी के बारे में बात करेंगे, सिर्फ वैसे नहीं करेंगे। तो Nykaa I think is a classic case of मतलब मार्केट प्लेस कि वहाँ पर लोग सामान बेच रहे हैं और नाइका भी सामान बेच रहा है और खरीद रहे भी रहे हैं, सामान बेच भी रहे हैं, खरीद भी रहे हैं, तो एक मार्केट प्लेस है। नाइका इज एनेबलिंग दैट. ठीक है, तो पेमेंट भी हो रही है, सब कुछ हो रहा है, तो एक मोड बन रहा है, नेटवर्क हो रहा है। ठीक है, ईज माई ट्रिप अगेन होटल्स आ रहे हैं वो लिस्ट हो रहे हैं ईज माई ट्रिप पे, या और एयरलाइंस आ रही हैं वो लिस्ट हो रही हैं, बसेज आ रही हैं वो लिस्ट हो रही हैं, राइट। और फिर मेरे जैसा कोई बंदा है जिसको बुकिंग करनी है तो मैं ट्रांजेक्ट कर रहा हूँ, डायरेक्टली पैसा इंडिगो को जा रहा है या होटल को जा रहा है। ठीक है, तो they are enabling that platform, तो वो भी मार्केट प्लेस है। Zomato is a market place, right, कि रेस्टोरेंट से सामान खरीदना है मुझे तो मैंने क्या कहते हैं जोमेटो पे गया, मैंने जोमेटो पे सामान सामान लिया और उन्होंने डिलीवर कर दिया, तो रेस्टोरेंट को डायरेक्टली पैसा चला गया। Again a market place, right, कि जहाँ पर बायर है सेलर है और दे आर एनेबलिंग इट. ठीक है, rest Zomato was a aggregator पहले, ठीक है, तो पहले वो डिलीवरी नहीं करते थे, राइट, सामान नहीं खरीद सकते थे आप उनसे, तो पहले वो सिर्फ रेटिंग और रिव्यूज़ करते थे। भाई वहाँ पर रेटिंग वेबसाइट थी वो, राइट, कि वहाँ जोमेटो पे मैंने को बहुत याद है, मैं पाँच छः साल पहले मैं जोमेटो पे सिर्फ इसलिए जाता था कि उनके रिव्यूज़ बहुत अच्छे होते थे रेस्टोरेंट के, कोई खाने से जाने से पहले देखो आपकी कैसी है रिव्यूज़। तो वो पहले एक एग्रीगेटर थे, but then they upgraded themselves to be a market place. ठीक है, तो जोमेटो था। पीबी फिनटेक, राइट, आप इंश्योरेंस खरीद सकते हो वहाँ पर, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, जो भी इंश्योरेंस है, पीबी फिनटेक के पॉलिसी बाजार डॉट कॉम पे जाओ, आप सामान खरीद लो वहाँ पे, राइट। तो आपको अगर पॉलिसी चाहिए आप कंपेयर करो और जो आपको चाहिए वहाँ पर से खरीद भी सकते हो आप। तो आपको directly H D F C life से या एल आई सी से कुछ बात करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली उनसे खरीद लो, ठीक है, वो पैसे उनके पास चले जाएँगे। तो वो एनेबल कर रहे हैं और कुछ सर्विसेज भी दे रहे हैं और कुछ पैसे भी चार्ज कर रहे हैं उसके। तो इस तरह से ये मार्केट प्लेसेस है इंडिया में करंटली जो लिस्टेड है, मेजर मेजर, राइट।
अब हम बात करते हैं प्लेटफॉर्म की। तो प्लेटफॉर्म तो बहुत सारे हैं, तो platform Paytm I think is a classic example. Mostly it is a platform, it is enabling कि आप अपनी क्या कहते हैं रिचार्ज कर लो अपना प्रोडक्ट, राइट। तो कोई भी कर सकता है, ऐसा नहीं है कि वही कर सकते हैं, तो वो कोई भी रिचार्ज करवा सकते हो, राइट, आप दूसरे को पेमेंट कर सकते हो। तो इस तरह से एक प्लेटफॉर्म दिया हुआ है कि आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हो, आप रिचार्ज कर सकते हो, आप टिकट्स बाय कर सकते हो, राइट। तो मतलब और अभी तो उन्होंने ओ एन डी सी वगैरह में भी सब काम स्टार्ट किया है, पेटीएम, आप स्टॉक्स भी बाय कर सकते हो, राइट, आप म्यूचुअल फंड्स भी बाय कर सकते हो। तो एक क्लासिक प्लेटफॉर्म सिस्टम है। तो एज सच मार्केट प्लेस है, थोड़ा थोड़ा मार्केट प्लेस का भी मॉडल है उनका, जैसे टिकटिंग में मार्केट प्लेस है कि भाई क्या कहते हैं आपको ये इवेंट है तो इवेंट वाला वहाँ पर लिस्टेड है और आप सामान खरीद रहे हो उसका, तो दोनों हैं, तो एक तरह से डायरेक्टली मार्केट प्लेस, उसमें थोड़ा बहुत मार्केट प्लेस का एंगल है, राइट। तो कई कई जगह पे मार्केट प्लेस का एंगल है उनके, बट मोस्टली अगर हम एक पेटीएम को देखेंगे तो it is a platform, right. Angel One, right, classic example, आप ट्रेडिंग कर रहे हो या फिर आप बाइंग कर रहे हो, इन्वेस्टिंग कर रहे हो, स्टॉक स्टॉक खरीद रहे हो, म्यूचुअल फंड्स खरीद रहे हो, तो आप एंजल वन के प्लेटफॉर्म पे जाओगे तो प्लेटफॉर्म है, कोई ऐसा एज सच कोई भी खरीद बना सकता है उसको, तो वो प्लेटफॉर्म दिया हुआ है। I think even B S C, N S C, right, classic एक प्लेटफॉर्म है कि वहाँ पर they enable to do something, but there is no transaction between buyer and seller directly. मतलब आप डायरेक्टली सेलर, ये सेलर है, इसको डायरेक्टली पैसा, वैसा सिस्टम नहीं है, राइट। तो they are enabling that system, but it's a mostly a platform. Aggregators बहुत सारे हैं इंडिया में, राइट। आई थिंक अगेन ये स्टेटमेंट्स वगैरह को इसको फोकस मत करना, प्लेटफॉर्म है एग्रीगेटर एक क्लासिक अगर ग्लोबल एग्जांपल, जैसे यहाँ तो ये ट्रिप एडवाइजर, जिलो, जिलो मतलब एक 99 एकर्स की तरह है, बट एक classic example aggregator I think is a Google, right. Google news is aggregator, Google as a search engine is aggregator, right. बहुत सारी एक तरह से एग्रीगेट करके एक जगह पे आप सर्च करोगे, सब एग्रीगेट करके एक जगह पे दिखा देता है, ठीक है। Chat GPT kind of is aggregator, right, aggregator of all the information, उसमें उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा दी और आपको दिखा दिया, राइट। तो वो एग्रीगेटर्स हैं एक तरह से, ठीक है। तो बहुत सारी जगह से इन्फॉर्मेशन लेते हैं और आपको दिखा देते हैं, तो उसका उनका मोड बनता रहता है कि मोड जाके इन्फो-, समझते रहते हैं कि कैसे कैसे इन्फॉर्मेशन मिल रही है, आपको कौन सी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो भी देते हैं, लेते हैं, देते हैं। तो इंडिया में बहुत सारे एग्रीगेटर्स हैं। India Mart is a classic aggregator कि भाई मुझे कोई एक बी टू बी का सामान खरीदना है, मुझे मान लो अपने ऑफिस के लिए चेयर्स खरीदनी है, हंड्रेड चेयर्स, तो मैं इंडिया मार्ट पे जाऊंगा, बट मैं वहाँ डायरेक्टली नहीं बाय कर सकता। ऐसा नहीं है बाय किया अमेजॉन की तरह पे कर दिया, ऐसा नहीं होता है वहाँ पर, राइट। तो आप कोट लेते हो, तो I send a quote, right, I ask कि मेरे को हंड्रेड चेयर्स चाहिए, फिर वो बंदा बताएगा क्या है, फिर उससे डायरेक्टली बात करनी है, चैट कर सकता हूँ मैं प्लेटफॉर्म के थ्रू। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, but it is not a it is not a market place. It can be a market place कह भी सकते हो, बट वो मार्केट प्लेस नहीं, इट्स मोर ऑफ एग्रीगेटर कि बहुत सारे बायर्स हैं, सेलर्स हैं, वो एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो नेटवर्किंग मोड है, but it's not a market place as such, क्योंकि आप डायरेक्टली कुछ बाय नहीं कर सकते उनसे। ऐसे जीवन साथी डॉट कॉम, राइट, आप डायरेक्टली कुछ बाय नहीं कर सकते, आप ढूंढ सकते हो अपना जीवन साथी वहाँ पे, राइट। आ, तो उसमें वो सब्सक्रिप्शन चार्ज वगैरह लेते हैं उस चीज़ के, उसकी आपको वो डेटा दिखाने के लिए, आपको वो एग्रीगेट मतलब सारा डेटा दिखाने। नौकरी डॉट कॉम अगेन, आप नौकरी ढूंढ सकते हो वहाँ पर, बट नौकरी बाय नहीं कर सकते, मतलब बाय करके नौकरी नहीं खरीद ले सकते। तो इस तरह के कार वाले, राइट, तो car, car trade, O L X, just dial, right, I think these are all aggregator according to me. Again ये थोड़ी सी ग्रे एरियाज भी हैं, राइट, इस डेफिनेशंस में, बट आपको लगता है कि कुछ और है तो बताना मुझे। तो मुझे ये सारे जो लिस्टेड कंपनीज हैं, तो ये सारे नौकरी है, जीवन साथी, 99 एकर्स, कार वाले, O L X, just dial, तो ये मेरे को लगता है कि दे आर ऑल एग्रीगेटर्स, ठीक है। तो but yes there is something कि थोड़ा बहुत मार्केट प्लेस का एंगल भी है उसमें एंड सम प्लेटफॉर्म एंगल भी है, but this is how I wanted कि मेरे को ये इंटरेस्टिंग लगा, मेरे को लगा कि I share, because networking mode majorly actually सिर्फ एग्रीगेटर्स और मार्केट प्लेस में ही होता है मोस्टली। प्लेटफॉर्म्स जो होते हैं वो एक तरह से नेटवर्किंग मोड उसमें कुछ ऐसा नहीं मिलता, राइट। नेटवर्किंग मोड मतलब कि बायर है, सेलर है, एक जगह पे बहुत सारे हैं, वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, तो आप जो है एक बड़ा उसको बढ़ा बढ़ाते जाते हो, राइट, कि ज़्यादा बायर्स होंगे तो और सेलर आएँगे, सेलर ज़्यादा होंगे तो बायर भी आएँगे, तो वो बढ़ता रहता है। Networking mode, that's what networking mode is called. तो इसलिए मार्केट प्लेस और aggregators mostly have a strong networking mode, but platforms may और may not have, right. That is what I wanted to share with you. हाँ, थोड़ा सा आई एम सॉरी, थोड़ा सा लंबा हो गया है video. Have a great time ahead दोस्तों, जय हिंद।